और चलिए आपको सीधा गड़ मुक्तेश्वे लिए चलते हैं जहां पर जेपी नड़ा मौजूद हैं और पर ये मैंने साथ सुपर स्वेशाल्टी ब्लोग बननी है आदी बिलिंग बन करके खड़ी है पूरा क्यों नहीं हो रहा करका कहां शाहब यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट लिए मिए यह तेकेद्जार के शाफ भोटाला हो गया ये घोटाला तन कि कि गौंती के डिएफरण पर सोलह हचार करोड़ कöyleपय का बताईये सीवियी ने दो केस रजिस्टर किया कि नहीं किया किया था कितने का घोटाला था 16000 को यह चोटे गोटे घोटाले नहीं करते थे मजा नहीं आपको था जब तक 16000 का घोटाला नहों यह गोंती रिवर फ्रेंट पर यह भी आपको पता युवा साथी सुन लो इन्हों ने का कि मैं 15,000,000 लोगों को लेप्टाप दूंगा और 15,000,000 लेप्टाप करीडे थे और बटे जिर्फ 6,000,000 अची सदार बाकी कहां गए युवाओ के कहां गए अभी एक लाग लेप्टाप्स और स्मार्टपोन बटे आने वाले समय में एक करोड नो जमानों को यह लेप्टाप पूर्टपोन देंगे योगी जी इस बात को समझना चाहिए इनके जमाने में इनके जमाने में आपको मालू है 5 साल में कितने दंगे हुए मालू है 700 दंगे 700 दंगे 700 क्या वही राच चाहते हो कि यहीं है इसका खांदान ये आजकल हासी के दांच दिखाने के और और खाने के और हैं चुनाओं से पहले ये सम्दबार दिखाएंगे साथ सो तंगे हुए हैं मुझफवर नगर में 2013 में बासत लोग मारे गए बासत लोग कौन पूछेगा ये पलायन हुआ आप परिवाद छोड़ करके करना भी चले गए लोग इसको याद करना चाहिए और सबसे दुख की बात है कि मुख्यमंत्री रहते हुए अखिलेश ने पंदरा आतंजवादियों को उनके खिलाफ केस विड्रॉ किया था ओन रिकॉर्ड है पंदरा आतंजवादियों को कोर्ट ने विड्रो करने की अजाजत नहीं दी कोर्ट ने केस लगाया चार को फासी हुई और बाकियों को सजा है उनके हद हुआ यह अखिलेश जी यह नेता यह मुख्यमंत्रिबने यह मुक्वंती बनने का चाहों रखने वाले बनाओगे अजिलों को लाओगे अजिलों को यह बातें बताने की हैं पंद्रह लोगों के खिलाब केस वापस ले लिया और उन्हें से चार को सजाए मौत हुई है यह इनकी सिद्धी है अपराधी माफिया आशकल इनके बुरे द इसलिए क्योंकि इनके बुरे दिन हैं और उत्तर कुदेश के जलता के अच्छे दिन है इस बात को हमको समझना चाहिए इसको हमको ध्यान में प्रूंग आप अभी नारा लगा रहे हैं जैश्री राम का यह जैश्री राम के नारे को ताकत किसने दी किसने दी यह आपको समझना चाहिए हमारी पार्टी सत्ता में बैठने के लिए नहीं आई यह फर को कि बैठ करके भारत को विचार और तृष्टी से मोधियं जी पिने दुमके चला करके मजबूत राष्ट्रा बनाने आया इस बात को को समझना चाहिए और फिर कहने के लिए नहारे के लिए नहीं कहता बताइए भारा तीनों सप्तर को अधाना था कि नहीं हटाना था तक सब्सक्राइब गुजर गए खें तक यह नहीं हुआ था यह मोदी जी की इच्छा शक्ती थी और अमिश्या की रण नीती थी कि धारा तीन सो सत्तर को धारा शाही कर दिया यह भी हमको समझना चाहिए जम्मू कश्मीर में दो सो चप्पन कानून भारत के लागू नहीं होते थे आज वो सारे कानून लागू हो रहे बताएए नो करोड मुस्लिम बेहने तीन तलाग से दुखी थी कि नहीं थी नो करोड बेहने मुस्लिम बेहने तीन तलाग से दुखी थी कि नहीं थी सुप्रीम कोट ने कहा था कि सिकंत तर्थी तलाख हटाओ किसी नेता में ताकत नहीं थी मोदी जी ने उनकी इच्छा शक्ती ने तीन तलाख स्वास करके नो करोर बहनों को आजादी दिलादी इस बात को हमको समझना चाहिए किसी नेता चाहिए झालदादी नेता है